आप इसको सस्क्राइब कीजिए, देखिए ऐसी बात है कि आपके सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं हो सकता, लोग कहतें कि मेरे एक सस्क्राइबर से क्या हो जाएगा, आपके एक सस्क्राइबर से बहुत कुछ हो जाएगा, अगर आप मेरे इस चैनल को सस्क्राइब करेंगे अब मेरे reply पर रिश्यप मुझे क्या लिखता है? सॉरी अगर आपको मेरी किसी बात का बुरा लगा हो बस आप रिलिशिप के लिखे आलवेज सॉरी पत्नी क्या लिखा है आलवेज नेगेटिव ही दिखाते हो पॉजिटिव नहीं दिखाते हो दिखाते आपके साथ ही नहीं हुआ कला दुनिया में और भी लोग है और इस दुनिया में negative positive दोनों तरह के लोग है exactly मैं इस चीज़ से deny नहीं करती हूँ कि दुनिया में दोनों तरह के लोग है रिशाप प्रजापती रिशाप प्रजापती जीरो वाड इसका idea है यूट्यूब पर जिससे इसने मुझे comment किया लेना देना यार मुझे तुमसे क्या लेना देना मुझे किसी और लड़की से भी क्या लेना देना मगर अगर मेरे से मेरे साथ कोई और लड़की आटाइस जोगी मेरी life में उसके साथ कुछ बुरा हुआ होगा तो वो मैं share करूँगी देखो my channel is my channel where it I will share my life experience to public ताकि public को चांड सके कि भई लाइफ में किसी के साथ क्या क्या होता है महाँ पर मोधी के साथ क्या हो रहा है तो मैं डालूँगी मोधी के साथ क्या हो रहा है या अमिशा के साथ क्या हो रहा है तो मैं वो अच्छ अपने चैनल पर डालूँगी अगर मेरे साथ जिस दिन कुछ अच्छा होगा रलेशेंशिप में मैं वो भी शेयर करूंगी और ये मेरा चैनल है ठीक है ये मेरा चैनल है मैं वही अपना experience भी शेयर करूंगी दूसरों से मुझे कोई मतलब नहीं है और बताओ आज कल कौन सी शादी में सब कुछ अच्छा ह हो रहा है बुरा तो क्या बुरा तो क्या लगेगा मुझे हां अच्छा बुरा तो क्या लगेगा मुझे अब मुझे किसी की इंसान की बेकार की बात का कोई असर नहीं होता मुझे अब सिप अपने से मतलब है exactly मेरी फैमली में किसी भी इंसान की शादी में मैंने कुछ भी देखा ना मेरी माँ बाप की शादी या चारा की ना मसी ना सागे भह ना संगे भाय मैं तो सभी बात वkt मैंने अपनी वैगल में किज की शादी अच्छी नहीं देखे पता ही नहीं क्यूंसा ही स्लिए इसलिए मेरा experience negative है मेरी best friend की शादी भी खराब है exactly मेरी neighborhood में भी एक बेटी की शादी हो गई नौ मन्त के physical relationship के बार हाँ नौ मैंने का physical relationship के बार भी उसकी शादी खराब होई है शादी करने के मना कर दिया था लड़के ने देज के लिए आपका घर कुछ and my reply continues मैं लिखती हूँ आपका अगर कुछ share करने के लिए है तो आप अपना channel शुरू करें और बताएं public को किसने रोका है आपको अपने विचार आप भी अपने experience के साथ share कर सकते हो क्या मैंने आपका नाम लिया अपने किसी भी ब्लॉग में जो आपको इतना चुब रहा है मेरी बात अगर आपको मेरी बात इतनी चुब रही है इसका मतलब आप भी same type boys हो जो मेरा ex था वो शुरू के 5 साल तो बहुत अच्छा था बट बेटा होने के बाद सास ने husband को मेरे अगेंस्ट करने की साजिश करी यह fact है आपको बुरा इसलिए लग रहा है क्योंकि यहां मैंने सुस्राल वालों की पोल खोल के रख दी है तो मुझे ऐसा लग रहा है न यह जो बंदा है रिशय प्रजापती या तो यह लड़का मेरे ex के तरह ही है he is same type c type c charger जो मेरा husband है और मैं सही बताओ शुरू के 5 साल तो मेरा husband ठीक था मतलब जब तक बेटी थी न बेटी तक हमारे घर में सब कुछ ठीकता जब बेटा हो आना तो मेरी सास बहुत चिड़ गई मुझसे क्योंकि बेटा हो गया अब ये मेरा बेटा दूसरा हो गया क्योंकि इसकी तो तीन बेटियां की बाद दू बेटे होए थे तो इसको इसके सस्राल वाले ने बहुत अपाकी रखा था ये तो अपनी कहानियां में पता ती थी हमारी सास कि उसका ससुरू से बहुत गाली देता था फिर बेटी हो गई फिर बेटी हो गई बहुत गालिया पढ़ती है देखो यार बेसिकली मेरा जो यूट्यूब चैनल है ये मेरी लाइफ से रिलेटिड होगा तो बी वेरी फ्रेंक इनफ किसी को गाड में चुबे किसी के गाड में मिर्ची लगे आईल्स हो जाए I give a damn मेरा वीडियो चैनल है about my life, about my experience मैं कहां घूम रही हूँ मैं क्या खा रही हूँ मैं आज कहां गही महां पे क्या हुआ मेरे को किसी से क्या प्रॉब्लम है और आपको किसी से क्या प्रॉब्लम हो सकती है मैं हेल्थ टिप दूँगी मैं DIY बताऊंगी मैं skin DIY बताऊंगी मैं आपको बहुत साई remedies बताऊंगी क्योंकि ये मेरा channel है मुझे किसी से क्या लेना देना यार who are you man and who is प्रजापती01 रिशब प्रजापती01 उसकी ID है और रिशब प्रजापती01 अगर आपकी गाण में दम है तो आप अपना YouTube channel शुरू करें और आप फिर ये बताएं कि लड़के कैसे अच्छे होते हैं मैं तो अपने वीडियो में व्लॉग में ये ही बताऊंगी कि शादियों में क्या क्या स्कैम है और मेरे साथ 2.5 लोगों ने अग्री करा है आप मेरे एक व्लॉग देख ले ना उसके व्यूज है 2.5 व्यूज ठीक है मेरे एक स्कैम वीडियो के तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं यहाँ पर बैड के बक्चोदी कर रही हूँ बकवास कर रही हूँ हवा में कहानी सुना रही हूँ क्योंकि most of the लड़कों के साथ ये स्कैम होते हैं वो उनकी भाई है पेरेंट्स है जो लोग लाइक कर रहे हैं ठीक है अभी तू ओ तू अशोक है मैं फिर से कहती हूँ बॉइफरेंट सो मैं बनाऊंगी क्योंकि बॉइफरेंट बनाने से न क्या होता है लड़कों की कितनी तरह के मेंटालिटी होती है यार सो तरह के आदमी नहीं होते हैं दस तरह के आदमी होते हैं उसमें एक लाग तरह के मेंटालिटी होती है लड़कों की तो इन सब चीजों से न मुझे लड़कों की मेंटालिटी पता लग रही है और end में निश्कर्च ये ही आ रहा है कि लड़की से कोई शादी नहीं करना चाता अपने रिस्क पे वो सब ये बोलते हम शादी करेंगे माबाखी मर्जी से भई इतनी रिस्क कौन लेगा लड़की गा कल को कुछ हो करता हम माबाख के सर पे मर देंगे तुमने रिष्टा नि अपने बर्दे के दिन या शाद नेक्स दे मैंने अपना एक फोटो भी जा कि भाई I wanted to meet you because कल मेरा बर्दे था तो पता है उस बंदे ने मुझे फोन भी नहीं करा बस ही किना वट्साप पे हैपी बर्टे करके छोड़ दिया तो भाई मैं प्लीज डोंट गर्स डोंट फॉ यह लड़के न सरफ मतलब ही होते हैं सेक्स के भूके यह आपसे चिकनी चुपड़ी बात करेंगे तुम मेरी जानों तुम मेरा सब कुछ हो मैं तुमारे दिल में रहता हूं मैं मैं I love you and all they will have sex and they will never see you again hi good morning और कैसे आप सब लोग आजना बहुत ठंडा हो रहा है और ध्यान रखना मतलब अगर ठंडा लगें तो कपड़ा पहनना का मन करें तो पहन लेना ज्यादा शो शामत करना में को लगया ठंडा क्योंकि मैं बाहार चली गई थी मैंने पहने हैं अच्छे से कपड़े ठीक आज मैं एक review करने वाली हूं मेरी एक blog थी कि scams all scams के मैंने एक final video डाली थी type 3 जिसमें सारे scams मैंने सारे involve कर दिये थे तो एक लड़के ने मुझे comment किया है तो मैं आज उसका जवाब दे रही हूं मैंने उसको लिखके भी जवाब दिया है और मैं उसको बहुत साई लोगों को clear भी करना चाहते हूं क्योंकि अगर उस लड़के ने हिम्मत करके मेरे को comment किया तो that means और उसके उपर 10 like है यानि उ लड़किया हमेशा सही होती हैं खुद को देखो आपके साथ बुरा हुआ आप आज तक उन लोगों से अलग होके भी उनकी बुराई कर रहे हो और वो लोग बहुत अच्छे आगे बढ़ गए होंगे लाइफ में आप वहीं के वहीं हो देखो आपको यह नहीं पता कि आपके अंदर क्या-क्या गोड़ है मेरे अंदर बहुत सारे गोड़ है अभी में थोसी मोटी होगी सद्दी में क्योंकि न घर में बैटी रही अभी मेरा निक्रू कर दोंगी डाइट मेंटेंड करूंगी बहुत अच्छी फिजिकल हो इसा नहीं जोब के लिए अप्लाइग कर रही हूं मैंने इंट्रवी वी दिया मेरे दोर आउंट हो गए है जॉब तो मैं करूंगी यूट्यूब चैनल अगर नहीं चल पाएगा तो नहीं चल पाएगा क्योंकि यूट्यूब मुझे रोती नहीं दे रहा इट इस नॉट में मनी तो मैं अब यूट्यूब को प्रेफरेंस नहीं दूंगी 585 पे आके सब्सक्रिप्शन रुख गई है मैं फिर से कहती हूं बॉइफ्रेंट सो मैं बनाऊंगी क्योंकि बॉइफ्रेंट बनाने से न क्या होता है लड़कों की कितनी तरह के मेंटालिटी होती है या कि लड़की से कोई शादी नहीं करना चाहता अपने रिस्क पे वो सब यह बोलते हम शादी करेंगे माबागी मर्जी से इतनी रिस्क कौन लेगा लड़की का कल को कुछ हो करता हम माबाग के सर पे मड़ देंगे तुमने रिष्टा निकाला था तुम्हें लड़की लेके अब तुम जानो लड़की वाले जाने हम तो जा रहें राम राम जी और तुम देखो तुमने क्या करना है लड़के भार मूं मार लेंगे मगर शादी करेंगे माबागी और मैं एक और बार डिक्लियर कर दू मुझे अब किसी से मुह नहीं है अटाइश्मेंट मतलब मैं को पच्छे हैं तो तेरे ही सेक्स कर ने से मैंने कोई भारा अबनाफार करें तो बच्चे पैदा नहीं के तुन्हें डी ऑने टेस्ट कर वाया तो बस थेley पैसा खट और कर दłeं पैसा ख़र्च और हम बडो से भी नहीं अन अब मुझे उन शेभी नहीं है मुझे झुच द उ अपनी चान पर खेलना पड़ेगा तो मैं वह भी करूँगी तो मैंने अब सब मौ मास अप्याग दिये